हेलो अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बड़ी ही अमेजिंग से mutton bhuna की recipe. हमारे गांव की recipe है जो कि शादियों वगैरह में बनती है, लेकिन बहुत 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 टेस्टी है। बिहार के गांव की ये ऑथेंटिक recipe जो कि शादियों की जान होती है। तो बनाएंगे आज हम mutton bhuna बड़े ही सिंपल तरीके से, बस कुछ टेक्निक्स हैं, फॉलो कीजिएगा। तो यहाँ पर पैन में सबसे पहले हमने लेना है सरसों का तेल। जी हाँ, इसको एक अच्छा सा फ्लेवर देता है सरसों का तेल, तो सरसों का तेल ही यूज़ कीजिएगा। अभी हमने इसे तेज़ धुआंधार हमें गर्म करना है ताकि इसका जो एक पंजेंट वाला स्मेल होता है ना वो चला जाए। तो इसे इस तरह से देखिए एकदम तेज़ धुआं आने तक गर्म करेंगे और अभी हम इसमें कुछ और ऐड करेंगे ना तो वो चीज़ें जल जाएगी। तो इसे फ़िलहाल मैं गैस को ऑफ़ करती हूँ और इसे ठंडा होने के लिए साइड पर रखती हूँ। अब यहाँ देखिए तेल को मैंने थोड़ा ठंडा कर लिया है, ठीक है। तो अभी मैंने फ्लेम को वापस से ऑन कर दिया है और यहाँ पर हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तेज़पात लिया डाला है मैंने, दालचीनी, छोटी इलायची, लौंग डाली है और इसे थोड़ा सा कड़कने देते हैं। ये देखिए ये हमारे मसाले थोड़े भुन गए हैं, पक गए हैं। ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज स्लाइस किए हुए और अभी हमने इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है जब तक कि ये अनियन के ऊपर हल्का हल्का सा कलर नहीं आ जाता। और यहाँ देखिए अनियन के ऊपर बस इस तरह से हल्का सा कलर आना चाहिए, ठीक है, मतलब ये पिंकिश का हो जाना चाहिए। तो बस यहाँ पर अब हमने ऐड करना है जिंजर गार्लिक का पेस्ट, वन टीस्पून लिया है मैंने। इसे थोड़ी देर के लिए, कुछ सेकंड्स के लिए पका लेंगे कि इसका कच्चापन चला जाए। जिंजर गार्लिक भुन गए हैं, ऐड करेंगे mutton. Mutton मैंने अच्छे से नीट एंड क्लीन करके वॉश करके रखा था। ये मैंने हाफ के जी mutton लिया है। अभी यहाँ पर हम सॉल्ट भी ऐड कर देंगे अपने टेस्ट के मुताबिक और इसे हमने फ्राई करना है अच्छे से लगभग दो मिनट के लिए, जब तक ये mutton हमारा कलर चेंज नहीं कर देता। दो मिनट के लिए मैंने मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई कर लिया था। देखिए mutton का कलर इस तरह से चेंज हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर अब हमने ऐड करना है वापस से प्याज। मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को लेके थिन स्लाइस कर लिया था, तो इसे भी ऐड कर देंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स प्याज की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ही रहेगी क्योंकि ये जो ऑथेंटिक टेस्ट आता है ना वो गाँव वाला, अगर आपने नहीं खाया ना ये recipe तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। ये मैंने डाला है पाँच मीडियम साइज़ के अनियन, तो इससे ना बड़ी अच्छा ग्रेवी में टेस्ट आता है। तो ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया। ऐड करेंगे कुछ सूखे मसाले, तो मैंने लिया है one teaspoon red chilli powder, तीखा कम ज़्यादा आप अपने मुताबिक कर सकते हैं। धनिया पाउडर वन टीस्पून, क्यूमिन पाउडर लिया मैंने वन टीस्पून। साथ ही यहाँ पर डालेंगे हल्दी का पाउडर हाफ टी स्पून और यहाँ पर गरम मसाला पाउडर भी लिया है half teaspoon, Kashmiri chilli powder लिया है वन टेबल स्पून, मैंने बाद में भी हाफ टेबल स्पून डाला था। और यहाँ पर लिया है black pepper powder half teaspoon. अब सारे मसालों को हमने अच्छे से mutton में मिक्स करना है और लगभग इसे दो मिनट के लिए इसी तरह से इसकी भुनाई करनी है। तो जितनी अच्छे से हम इसकी भुनाई करेंगे ना फ्रेंड्स, उतना अच्छा इसका टेस्ट आएगा। तो जो सारा जो प्रोसेस है इसका जो टेस्ट का और इसके मसाले का ग्रेवी का जो टेस्ट होता है बिल्कुल वो अमेजिंग सा, वो इसकी भुनाई के ऊपर डिपेंड करता है। तो भूनने में बिल्कुल कोई कमी और कसर नहीं रखेंगे, अच्छे से भुनाई करेंगे। तो इसे चलिए भून लेते हैं।
और यहाँ पर इसे तीन मिनट के लिए मैंने भून लिया था। अब इसमें हमने पानी ऐड कर देना है। मैंने यहाँ पर एक cup plus one fourth cup पानी ऐड किया है। आप अपने मुताबिक ही पानी ऐड करेंगे, क्योंकि बहुत सारे mutton क्या होता है ना फ्रेंड्स, बहुत जल्दी पक जाते हैं। कुछ mutton होते हैं कि बड़े ही टाइम लगाते हैं पकने में, तो पानी आप अपने मुताबिक ही ऐड करेंगे, ठीक है। और मैंने कितना डाला है वो तो मैंने आपको बता ही दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। वैसे तो गाँव में जो हमारे बिहार में बनते हैं ना, वो मिट्टी के हांडी में बनते हैं, तो उससे फ्लेवर्स और अच्छे आते हैं। तो आपकी मिट्टी की हांडी है ना, तो कभी बना कर देखेंगे। तो अभी मैं इसे जल्दी पकाने के लिए ना कुकर में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। मैं सारा प्रोसेस स्टार्टिंग से ही कुकर में कर सकती थी, लेकिन मेरी मजबूरी है कि मुझे शूट करना होता है और जब अच्छे से शूट नहीं होता है ना तो फिर कोई मतलब नहीं बनता, इसलिए मैंने कढ़ाई में किया। आप स्टार्टिंग से कुकर का यूज़ करेंगे। अच्छे से मैंने यहाँ पर सारा mutton डाल दिया, लिड लगा लेंगे और पाँच विसल आने तक इसे पकाएंगे। सिर्फ और सिर्फ हमें इस गोश्त को नाइन्टी परसेंट तक ही पकाना है, तो उतना ही पकाएंगे आप। अब यहाँ पर पाँच विसल हो चुके हैं, प्रेशर मैंने डाउन कर लिया था। ओपन करके एक बार चेक करेंगे, ठीक है। Mutton ज़्यादा पके हुए नहीं होने चाहिए। तो अभी मैं इसे वापस से कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। अगेन मेरा शूटिंग का मामला है, इसलिए मैं ये प्रोसेस कर रही हूँ। आप सारे प्रोसेस आप कुकर में कर सकते हैं अगर आपको जल्दी करना है तो, ठीक है। और कोई बर्तन गंदा करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि आप तो शूटिंग करेंगे नहीं। तो फिर बस इस तरह से मैंने डाल दिया। और चलिए मैं आपको mutton दिखाती हूँ कि मैंने आपको जो बोला था ना नाइन्टी परसेंट कुक होना चाहिए, ये देखिए ये अच्छे से टूथपिक जा रहा है आराम से, लेकिन एक हल्की सी कसर, मतलब एक मुलायम होना बाकी है, ठीक है। तो ये जो अभी पानी है ना इतना सारा, ये इसकी भुनाई होते होते ये हमारा mutton अच्छे से पक भी जाएगा और ये सारा मसाला ड्राई भी हो जाएगा, इसकी भुनाई भी हो जाएगी। इसलिए मैंने आपको बताया था कि पहले से आप mutton को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, अदरवाइज़ भुनाई करने वक्त ना mutton हमारा हलवा बन जाएगा। तो चलिए इसकी भुनाई कर लेते हैं। और इसकी भुनाई करते करते मुझे यहाँ पर सात मिनट हो चुके हैं। ऑयल देखिए इस तरह से सरफेस पर आ जाना चाहिए। तब यहाँ पर हमने ऐड करना है half cup chopped coriander leaves, दो से तीन मैंने ग्रीन चिलीज़ ली है। तीखा कम ज़्यादा आप अपने मुताबिक कर सकते हैं। इसे भी लगभग थर्टी सेकेंड्स के लिए इस तरह से मिक्स कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे। और यहाँ देखिए ये हमारा mutton bhuna यहाँ पर बनकर रेडी है, बिना किसी ताम झाम के, बिना किसी स्पेशल मसाले के, दही के बिना, क्रीम के बिना आपका ये अमेजिंग सा mutton bhuna बनकर रेडी है, जो कि इतना अमेजिंग है ना कि आपने एक बार ट्राई करना है। फिंगर लिकिंग बोलते हैं ना recipe, वो ये है। आप एक बार ट्राई कीजिएगा मेरी recipe के साथ में। बस आपको भुनाई का ध्यान रखना है और सारे प्रोसेस जो मैंने आपको बताए हैं उसका ध्यान रखना है। बनाइएगा फिर मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा है। रोटी पराठे नान हर किसी के साथ बहुत अच्छा जाता है, ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से प्रेस कर लेंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़ and thank you for watching.